जै शरी किशना मित्रों, कैसे हो आप, आशा करता हूँ बहतर होंगे, आज की वीडियो बहुती खास है, जो आज मैं आपके लिए ये उपाई लाया हूँ, ये बहुती चमतकारी और बहुती शक्तिशाली उपाई है, ये इतना चमतकारी उपाई है, कि आपका प्यार खुद खुद आपके पास आएगा, अगर आपने बिल्कुल सही तरीके से ये उपाई कर लिया, तो आपको किसी भी तांतिरिक पंडत या अगोरी के पास जाने की जुरुत नहीं पड़ेगी, किसी से साहिता लेने की जुरुत नहीं पड़ेगी, और उपाई बताने से पहले मैं कुछ खास बात बता दूं कि इंटरनेट पे बहुत से नकली वीडियो और पाखंडी लोग बैठे हुए हैं तो किर्प्या करके आप उनसे साफधान रहिएगा और बहुत से लोग अपने आपको तांतिरिक अगोरी बताते हैं जो कि असल जिंदकी में वो कुछ भी नहीं है अगर आप किसी से सला ले रहे हैं या आप उससे सहता ले रहे हैं तो पिर क्या सोच समझ कर ही लेजेगा कहीं ऐसा ना हो कि आपके साथ कहीं पैसो की ठगी हो जाए तो अब मैं आपको उपाय के बारें बता देता हूँ कि किस तरह से आपको ये उपाय करना है मंतर को ध्या करके मंतर का जाब करना है ला लाजन लेना है अप मईले के तेल का burg Avoidat rocky जलाना है और अगर्वत्ती जलानी है जब भी घ्रेंकाल का कोई समय हो पूरे समय आप necessaryसे मंतर का जाब करिए अगर उसको किसी भी खानी पीने की चीज पर साथ बार फोक मारकर जिस क आपको वश्यकरण करना है Commerce कि खिला दिजीगा और वो आपके वश्यमे हो जयेगा और अगर आपको किसी कारण उसको कुछ continuing inigner ट वह से दूर है तब आपको किस तरह से करना है त्यान से सुनिए आप किसी एकांट जगा जाइए जैसे कि नदी के किनारे कुवे के पास जाइए लाल कलर का आसन ले ले लिजिए चमीली के तेल का दीवा जला लिजेगा और अपने सामने दूब बत्ती आगरबती जला लिजेगा और इसी मंतर का आपको 11 दिन तक 1008 बार मंतर का जाप करना है वो इंसान आपके पास खुद बखुद आ जाएगा अगर आपने सही तरीके से सही विदी भी दान दूआरा कर लिया है तो और अगर आप ये भी नहीं कर सकते हैं तो आप अपने घर बेठे भी ये उपाय कर सकते हो आप किसी भी आमावस के दिन इस उपाय को शुरू करना है और 41 दिनों तक रोजाना 108 बार मंतर का जाप करना है अगर आपने पूरे 40 दिन ये उपाय कर लिया तो खुद बख खुद वो इंसान आपके पास आएगा ये मैं दावे के साथ आपको बोल रहा हूँ और ये बहुत ही शक्ती साली और चमतकारी उपाय है और आपको खास बात और बता दू है अगर आप किसी का वशिकरन करते हो या तंतर मंतर की साहता लेना चाहते हो तो किर्पया करके किसी ग्यानी से सला जरूर ले तबी आपको ये उपाय करें बिना सला के कोई भी उपाय मत करना हर उपाय आपके लिए नहीं है हर समस्ता का उपाय अलग होता है और अक्सर मुझे भोच से लोग बोलते हैं शिकरन का असान उपाय बताऊं तो आप सभी को बता दू असान कुछ भी नहीं होता अगर असान सब कुछ हो जाता तो आज हर इंसान दूसरे इंसान को अपने वर्ष में करके बैठ जाता है तो थोड़ा समस्तार बनिए और गलत फैमी से बचिए तो नकलिफ वीडियो और पाखंडी लोगों से साभधान दाईएगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आईए तो किरकर करके इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अगर आप किसी और की मदद करना चाते हो सही क्यान बाटना चाते हो तो इस वीडियो को शेर जरूर करिएगा तो अभी के लिए इतना ही जैस शेरिकिशना